नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मीनिंग्स ऑफ Names में। आज के इस वीडियो में हम लोग hariyaksh naam ka arth जानेंगे कि hariyaksh naam ka arth kya hota hai, hariyaksh नाम के लड़कों का व्यक्तित्व एवं उनका राशिफल क्या होता है, आज के इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। दोस्तों, इससे पहले कि मैं वीडियो को स्टार्ट करूँ, आप लोग वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको डेली ऐसे नए वीडियो देखने का मौका मिले। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और hariyaksh naam ka arth जानेंगे। दोस्तों, hariyaksh naam ka arth भगवान शिव होता है, यानी कि भगवान शिव को hariyaksh कहते हैं। और बात कर लेते हैं hariyaksh नाम के लड़कों के उनके लकी नंबर के बारे में। तो इनका जो लकी नंबर होता है शुभ अंक सात होता है। और दोस्तों, बात कर लेते हैं इनके लिंग के बारे में। तो लिंग जो ये होते हैं ये लड़के होते हैं, यानी कि इनका नाम लड़के में होता है। और बात कर लेते हैं इनके धर्म के बारे में। तो इनका जो धर्म होता है वो इनका हिंदू धर्म होता है। जी हाँ दोस्तों। और फिर अगला जो है वो है राशि के बारे में। तो इनका जो राशि होता है वो कर्क हो राशि होता है, और यानी कि इनका कर्क राशि में इनका नाम होता है। और शुभ रंग के बारे में बात करें तो इनका जो शुभ रंग होता है वो सफ़ेद, हल्का नीला होता है। जी हाँ। और आगे फिर देखें तो शुभ रत्न के बारे में, तो इनका जो शुभ रत्न होता है वो मोती होता है। और ग्रह स्वामी की बात कर ले तो इनका जो ग्रह स्वामी होता है वो चंद्रमा होता है। और मित्र राशि के बारे में बात कर लें तो इनका जो मित्र राशि होता है वो वृषभ, कन्या और मीन राशि होता है। और जैसे कि मैं बता दूं राशि की अगर हम लोग संपूर्ण जानकारी अगर मैं बता दूं तो कर्क राशि के स्वामी ग्रह चंद्रमा है। भगवान शंकर को राशि का आराध्य देव माना जाता है। इन नाम के लड़कों के पाचन तंत्र से जुड़ी रोगों की समस्याओं से बनी रहती है। इन नाम के लड़के के दिल की समस्याओं से जुड़े रहते हैं। जी हाँ दोस्तों,
तो ये कुछ खास बातें थी जो कि इस नाम से रिलेटेड था। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप लोग वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिल जाए। दोस्तों, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर करिए ताकि हमें भी थोड़ा सपोर्ट मिले। और दोस्तों, वीडियो में नीचे एक कमेंट सेक्शन है, उसमें कमेंट सेक्शन में प्यारा सा एक कमेंट कर दीजिए। तब तक के लिए मिलते हैं अगले नए वीडियो में किसी खास नए नाम और अर्थ के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।